नमस्कार, आज हम लोग बात करेंगे एक कैंसर की जो अपने इंडिया में नंबर टू कैंसर, बच्चेदानी के मुँह का कैंसर। विश्व में और किसी भी देश में यदि आप देखेंगे तो बहुत सारे लोग इस कैंसर के बारे में जानते भी नहीं, लेकिन ये बहुत बड़ा दुर्भाग्य है कि हमारे भारत में ये नंबर टू कैंसर है। बहुत सारी महिलाएँ इस कैंसर से आज की डेट में अपनी जान गंवा देती हैं। बट अच्छी बात क्या है कि इस बच्चेदानी के मुँह के कैंसर को हम इसकी रोकथाम कर सकते हैं, इसका बचाव है। ऐसा बहुत कम कैंसर में होता है। सो, इस महीने, ये जनवरी का महीना जाना जाता है जागरूकता कैंसर, बच्चेदानी के मुँह के कैंसर के बचाव की जागरूकता के प्रति, सर्विक्स cancer awareness month. So थोड़ी चीज़ें मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करूँगी, जैसे कि ये क्यों होता है, कैसे इसका बचाव करना है, कैसे पता चलेगा किसको कैंसर है और इसका ट्रीटमेंट क्या है। तो इन शॉर्ट, अभी जब कोरोना के टाइम पे हमें पता चला कोरोना एक वायरस होता है, वैसे ही हमारे बॉडी के अंदर ऑलमोस्ट सभी के अंदर एक वायरस होता है जिसका नाम होता है ह्यूमन पैपिलोमा वायरस। ये स्पेशली हमारे जननांगों में होता है, लेडीज़ और जेंट्स दोनों के होता है। तो क्या होता है, ये ट्रांसमिट कैसे होता है? जब शारीरिक संबंध के टाइम पे, सेक्सुअल कांटेक्ट के टाइम में लेडी से एक जेंट्स को, एक आदमी से एक औरत को, औरत से आदमी को, किसी को भी ट्रांसमिट हो सकता है। यूजुअली हमारे जो बॉडी की इम्यूनिटी होती है, ऑटोमेटिकली ये इम्यूनिटी से ये वायरस को किल कर देती है। बट कभी-कभी क्या होता है, ये वायरस हमारे अंदर रह जाता है, बहुत सालों तक ग्रो करता रहता है, करता रहता है, एंड फिर नॉर्मल जो जगह है उसको कैंसर में बदल देता है। सो मोर देन पंचानवे प्रतिशत के ऊपर ये कैंसर इस वायरस के कारण होता है। सो, इसीलिए यदि फिर हम वायरस के इन्फेक्शन को रोक पाएंगे तो ज़रूर से हम भविष्य में इस कैंसर को भी रोक सकते हैं। सो, पहली चीज़ क्या है कि किसको ये आने का चांसेस ज़्यादा है। तो जैसे बहुत सारे लोग होते हैं कि बहुत लोगों के साथ शारीरिक संबंध रखने की हैबिट है, या जब फिजिकल कांटेक्ट, सेक्सुअल कांटेक्ट कर रहे हैं तो प्रिवेंशन जैसे कॉन्डोम्स वगैरह नहीं यूज़ करते हैं, या हमारी जो महिलाएं हैं, लड़कियां हैं, जब उनको माहवारी आती है उस समय वो उस एरिया को, प्राइवेट पार्ट को अच्छे से साफ नहीं रखते हैं। एक पैड पहन लिया वो पूरे दिन उसी पैड में रहते हैं, या टैम्पून डाल दिया उसको साफ नहीं रखते हैं, तो हाइजीन बोलते हैं उस एरिया को अच्छे से स्वच्छ ना रखना। प्लस आपने एक वायरस सुना होगा, H I V virus. तो एच I V virus क्या करता है, हमारे बॉडी में जो इम्यूनिटी होती है उसको कम करता है। जब इम्यूनिटी कम हो जाती है तो बाकी सारे वायरस बॉडी के ऊपर ज़्यादा हावी हो जाते हैं। सो, जो लोगों, जिन लोगों को एच I V है उनको ये कैंसर आने का चांसेस ज़्यादा रहता है। आजकल लेडीज़ ही बहुत ज़्यादा स्मोकिंग कर रहे हैं, बीड़ी, कुछ लोग जिनके पास पैसा नहीं है वो बीड़ी पीते हैं, जिनके पास बहुत पैसा है वो सिगरेट पीते हैं। सो, ये सारे कारण हैं जो रिलेटेड हैं इस सर्विक्स कैंसर से।